नमस्कार दोस्तों, आज भले ही लोगों को समझ में आने लगा है कि बॉलीवुड की फिल्में घटिया होती हैं या वो सिर्फ जो है दर्शकों को पागल बनाने के लिए बनाई जाती हैं, लेकिन बॉलीवुड का ये धंधा अब से नहीं काफ़ी पुराना है। 1970, 80 और 90 के दशक तक भी जो है फिल्में भारतीय समाज को ध्यान में रखकर बनाई जाती थी, लेकिन 2000 के बाद तो बॉलीवुड के फिल्म मेकर्स ने जैसे कसम ही खा ली कि ना तो जो है दर्शकों को अच्छी फिल्में दिखानी है और ना ही देश के युवाओं को सही राह दिखानी है। बॉलीवुड जब से शुरू हुआ है तब से आज तक समाज को भ्रमित ही कर रहा है। बॉलीवुड का अगर समाज में योगदान देखा जाए तो आज तक बॉलीवुड ने जो है युवाओं को नशाखोरी, रेप करने के तरीके, अश्लीलता और क्राइम करने के तरीके बताए हैं। बॉलीवुड फिल्मों का जो है युवाओं पर आज की डेट में काफ़ी गहरा असर पड़ता है। एक समय ऐसा था जब भारत में जो है गर्भवती औरत घर से बाहर नहीं निकल पाती थी, और ये इसलिए नहीं था कि महिलाओं को कोई रोक टोक थी, बल्कि इसकी वजह ये थी कि गर्भ के दौरान बाहर निकले पेट का दिखावा नहीं करना होता था। गर्भ के दौरान बाहर निकले हुए पेट को इसलिए छिपाया जाता था क्योंकि ये हमारे संस्कार थे। लेकिन बॉलीवुड और इसके नचनिया भांड समाज को एक अलग ही दिशा देना चाहते हैं। बॉलीवुड में पिछले कुछ सालों से गर्भ के दौरान बाहर निकले पेट को दिखाना एक फैशन बन चुका है। कुछ सालों से जितनी भी एक्ट्रेस हैं जो प्रेग्नेंट होती है वो गर्भ के दौरान अपने पेट का फ़ोटोशूट कराती हैं और बेशर्मी से उसे सोशल मीडिया पर पोस्ट कर रही हैं। इन्हीं फिल्मी नचनियों की देखा देखी कुछ आम घरेलू औरतें जो है आजकल यही नंगापन करने लगी है, क्योंकि ये जो है ये सारी चीज़ें फैशन में आने लगी है, जो आने वाले समय में और भी ज़्यादा बढ़ने वाला है। इसी तरह बॉलीवुड में फेमिनिज्म के नाम पर जो है देश की महिलाओं और लड़कियों को गुमराह किया जाता है। बॉलीवुड में फेमिनिज्म का मतलब बहादुर होना, ईमानदार होना या पढ़ी लिखी औरत होना नहीं होता है। बॉलीवुड का जो फेमिनिज्म है उसके अनुसार शराब पीना, दूसरे नशा करना, बहुत सारे अफेयर्स चलाना, अपने शरीर की नुमाइश करना या अय्याशी करना ही असली फेमिनिज्म होता है। गर्भ के दौरान पेट की नुमाइश करना या फेमिनिज्म के नाम पर शरीर की नुमाइश करना अब आम लोगों तक पूरी तरह से पहुंच चुका है। तो बॉलीवुड ने जो है अब एक नया ट्रेंड शुरू कर दिया है। पिछले कुछ सालों से समय-समय पर यह देखा गया है कि बॉलीवुड एक्ट्रेस या एक्टर्स जो है बच्चे खुद से पैदा नहीं कर रहे हैं, बल्कि सरोगेसी के द्वारा बच्चे पैदा किए जा रहे हैं। शाहरुख खान की वाइफ गौरी खान, आमिर खान की वाइफ किरण राव इसके जो है ताज़ा एग्जाम्पल है। और भी काफ़ी लोग हैं जिन्होंने सरोगेसी से बच्चा पैदा किए हैं। आजकल एक और नया नाम चर्चा में है और वो नाम है प्रियंका चोपड़ा का। प्रियंका चोपड़ा ने भी सरोगेसी के जरिए बच्चा पैदा कराया है और बिना मेहनत के माँ बन गई है।
गौरी खान से जब पूछा गया कि उन्होंने तीसरा बच्चा खुद से पैदा क्यों नहीं किया, सरोगेसी से क्यों किया है, तो गौरी खान ने बयान दिया था कि वह अपने पेट में जो है बच्चा रख के रिस्क नहीं लेना चाहती थी, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान जो है फिट नहीं रहा जाता। बच्चा पैदा करके फिर से जो है वह पहले वाली शेप में आने में बहुत ज़्यादा समय लगता, इसलिए वो अपने शरीर को लेकर बहुत ज़्यादा रिस्की नहीं होना चाहती थी। यानी सीधे शब्दों में कहें तो गौरी खान ने जो है तीसरा बच्चा सिर्फ इसलिए पैदा नहीं किया क्योंकि इससे जो है उसका फिगर खराब हो जाता। इसी तरह आमिर खान की एक्स वाइफ किरण राव का भी बयान था। उससे जब पूछा गया कि उसने अपना पहला बेटा खुद पैदा क्यों नहीं किया, तो किरण राव का कहना था कि बच्चा पैदा करना एक बहुत ही लेंथी प्रोसेस है। इसमें ना सिर्फ कई सारे रिस्क होते हैं, बल्कि इससे औरत का जो फिगर होता है बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। इससे जो पेट पे जो है मार्क्स आ जाते हैं, निशान हो जाते हैं, और अपने फिगर को बनाए रखने के लिए मैंने सरोगेसी का सहारा लिया है। ये किरण राव के शब्द थे। प्रियंका चोपड़ा का भी जो है कुछ इसी तरह का विचार है। यानी बॉलीवुड की नचनियाँ अब जो है देश की महिलाओं को ये संदेश दे रही हैं कि बच्चे पैदा करना मतलब अपने शरीर का नुकसान करना होता है। जिसके पास पैसा है, जो अमीर है, वो अपने फिगर को ना बिगाड़े और सरोगेसी से बच्चा पैदा करके बिना मेहनत के, बिना दर्द लिए माँ बन जाए। ना तो मैं महिला हूँ और ना ही महिलाओं के जैसा सोच सकता हूँ, लेकिन जितना मुझे पता है उसके हिसाब से मुझे लगता है कि माँ बनना जो है महिलाओं के लिए अपने पूरे जीवन का सबसे बेस्ट मोमेंट होता है, या कह सकते हैं सबसे बेस्ट मोमेंट्स में से एक होता है। किराए की कोख लेकर बच्चे पैदा करने से क्या एक औरत माँ के जैसी फीलिंग्स ला सकती है? क्या प्रियंका चोपड़ा इस तरह से पैदा हुए बच्चे को माँ जैसी ममता दिखा पाएगी? माँ बनने के बाद औरत में जो बदलाव आते हैं वो नेचुरल होते हैं, लेकिन दूसरे का पैदा हुआ बच्चा मिलने से माँ की ममता बाहर कैसे आ पाएगी? हाँ, ये सही है कि अमीर घर में बच्चे जो है ऐशो आराम की उन्हें कोई कमी नहीं होगी, लेकिन माँ वाली फीलिंग जो है उसकी कमी होगी। सरोगेसी एक अच्छा ऑप्शन है, लेकिन सिर्फ उन लोगों के लिए जो औरतें किसी प्रॉब्लम की वजह से माँ नहीं बन पाती हैं। लेकिन बॉलीवुड की नचनियाँ जिस तरह का ट्रेंड लाने की कोशिश कर रही हैं वो वास्तव में काफ़ी खतरनाक है। जैसे धीरे धीरे प्रेगनेंसी के दौरान नंगे पेट की फ़ोटो सोशल मीडिया पर डालने का चलन बढ़ता जा रहा है, वैसे ही आने वाले समय में बॉलीवुड की देखा देखी अमीर घर की औरतें जो है बच्चे पैदा करने से बचेंगी और खुद जो है बच्चा पैदा नहीं करेंगी तो औरतें माँ भले ही कहलाएंगी, लेकिन अंदर से जो है वो माँ कभी नहीं बन पाएंगी। दोस्तों, बॉलीवुड के इस गंदे खेल को आप किस तरह से देखते हैं, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना कि इस तरह से बच्चे पैदा करना कहाँ तक जायज़ है, वो भी तब जब गौरी खान, किरण राव या प्रियंका चोपड़ा जैसी औरतें बच्चा पैदा करने में पूरी तरह से सक्षम है।